Welcome to my channel study online 1.11। इस चैनल पे आपको ड्रग्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है, कंप्लीट फार्माकोलॉजी पढ़ाई जाती है, आपको बताया जाता है कि ड्रग्स कौन-कौन सी बीमारियों में इस्तेमाल की जाती हैं। जब आप ड्रग यूज़ करते हैं तो कौन-कौन से क्लिनिकल इफ़ेक्ट्स हैं, कौन-कौन से ऐसे क्लिनिकल कंडीशंस हैं जिसमें आप ड्रग यूज़ करते हैं, मतलब क्लिनिकल यूज़ क्या है, और जब आप ड्रग्स लेते हैं तो वो कौन से Mechanism के थ्रू क्लिनिकल इफेक्ट्स देती है, और जब आप ड्रग लेते हैं तो कभी-कभी Side Effects भी आ जाते हैं। इन तमाम चीज़ों को आज हम पढ़ेंगे according to the drug called bisoprolol. तो इस वीडियो को कंप्लीटली देखिए ताकि आप इन सारे इफेक्ट्स को समझ सकें, और एंड पे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Starting with the drug that is bisoprolol tablet की फॉर्म में आती है 5 mg और 10 mg में। Mechanism of action कि वो ड्रग काम कैसे करती है, तो हमारे पास होते हैं बीटा एड्रीनर्जिक रिसेप्टर्स। बाइजोप्रोलोल इन रिसेप्टर्स को ब्लॉक करती है और ये बीटा 1 रिसेप्टर स्पेसिफिकली हमारे हार्ट के ऊपर होते हैं। ये हमारे पास हार्ट है, इस हार्ट के ऊपर बीटा 1 रिसेप्टर होता है और ये आपकी ड्रग है, आपकी ड्रग इस रिसेप्टर को ब्लॉक कर देती है, लिहाजा जो आपके पास हार्ट रेट इंक्रीज्ड होता है वो कम हो जाता है। स्पेसिफिकली क्लिनिकल कंडीशंस, हाइपरटेंशन। क्या मतलब हाइपरटेंशन? जो आपके पास हाई ब्लड प्रेशर होता है, हाई ब्लड प्रेशर को ट्रीट करने के लिए आप क्या करते हैं, ये ड्रग इस्तेमाल करते हैं 2.5 से 5 mg पर ओरल एवरी डे, और डोज इवन बढ़ा भी सकते हैं, 10 mg तक भी बढ़ा सकते हैं, और अगर बहुत ज़्यादा हाइपरटेंशन है तो 20 mg की डोज भी ली जा सकती है। Even it is useful in heart failure. Heart failure हो रहा है तो आप हार्ट को थोड़ा काम डाउन करते हैं, थोड़ा रिलैक्स करते हैं, हार्ट रेट को थोड़ा कम करते हैं, 1.25 mg पर oral every day. Even you can increase the dose, लेकिन 10 mg से ज़्यादा नहीं बढ़ाते। इसके साथ साथ अगर किसी बंदे को रीनल इम्पेयरमेंट है तो आप थोड़ी डोज एडजस्टमेंट करते हैं। तो यानी कि मेजर क्लिनिकल कंडीशंस हाइपरटेंशन है, हाई ब्लड प्रेशर में यूज करते हैं, और जिन लोगों को हार्ट फेलियर का इशू हो वो लोग इस ड्रग का इस्तेमाल करते हैं। Side Effects की बात करें, कुछ ड्रग्स के होते हैं जैसे डिजीनेस होना, इंसोम्निया नींद ना आना, ब्रेडी एरिथमिया, हार्ट रेट कभी-कभी बहुत कम हो जाता है, एरिथमिया आना शुरू हो जाते हैं। इवन रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस में भी ये ड्रग इस्तेमाल हो सकती है। डायरिया है, rhinitis, arthralgia, cough, dyspnoea, nausea, pharyngitis, sinusitis, vomiting, ये सारे के सारे इसके जो हैं Side Effects हैं। लेकिन लाजमी नहीं कि हर किसी में साइड इफेक्ट आते हों, कभी-कभी कुछ लोगों में Side Effects आ सकते हैं। बाकी the drug is safe, toxic levels नहीं है इसके, थेराप्यूटिक लेवल्स हैं और बहुत यूजफुल ड्रग है, क्लिनिकली बहुत यूजफुल ड्रग है।
प्रेस्क्राइब की जाती है, लोग इस्तेमाल भी करते हैं, लेकिन अपने डॉक्टर से मशवरे के मुताबिक ही इस तरह की ड्रग्स इस्तेमाल कीजिए। ख़ुद कभी ऐसे ड्रग्स आप ना स्टार्ट करें, वरना आपको एरिथमियाज हो सकते हैं, आपको प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में हमसे ज़रूर पूछिए। इसके साथ साथ हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। शुक्रिया।